इंदौर में अब फ्रंटलाइन वर्कर्स को कोविड 19 का वैक्सीनेशन किया जाएगा, जिसे लेकर स्वास्थ्य विभाग ने तैयारी पूरी कर ली है। इंदौर में बत्तीस हजार फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं जिन्हें टीका लगाया जाएगा। देखिए खास रिपोर्ट।
इंदौर में हेल्थ वर्कर्स के बाद अब फ्रंटलाइन वर्कर्स को कोरोना का टीका लगाया जाएगा। आपको बता दें कि फ्रंटलाइन वर्कर्स में पहले संभागायुक्त, कलेक्टर, आईजी, डीआईजी को टीका लगाया जाएगा। इंदौर में बत्तीस हजार फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं जिन्हें टीका लगाया जाएगा। बताया जा रहा है कि आगामी 6 फरवरी से फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगाने का काम शुरू हो जाएगा। आपको बता दें कि प्रत्येक सेंटर पर 100 लोगों को टीका लगाया जाता था, लेकिन अब सेंटरों पर संख्या को बढ़ाकर 120 से 140 कर दिया गया है। इधर सीएमएचओ डॉक्टर पूर्णिमा गाडरिया ने कहा कि बत्तीस हजार फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगाया जाएगा। 60 सेशन में फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगाया जाएगा। इसके लिए 4 दिन का लक्ष्य रखा गया है। हालांकि पोर्टल पर अब समस्या नहीं आ रही है।
करीब बत्तीस हज़ार फ्रंटलाइन वर्कर्स रजिस्टर्ड हैं और 500 का फिगर आज पंचायत का भी आ जाएगा और इसको हमको चार दिन में कंप्लीट करना है। चार दिन में हम करीब साठ सेशंस प्लान करेंगे जिस पर चार दिन में कंप्लीट हो जाएगा और पंद्रह तारीख को इनका मॉपअप होगा। संभावना के बारे में तो अभी हम नहीं कह सकते, हमको पंद्रह तारीख बताया है इसका मॉपअप राउंड, क्योंकि हमको सेकेंड राउंड भी शुरू करना है। सेशंस रहेंगे आठ तारीख को, दस तारीख को और ग्यारह तेरह को साठ सेशंस लगेंगे। पर सेंटर पर एक सौ बीस से ऊपर रखा जा सकता है। अब सौ की लिमिट हटा दी गई है क्योंकि डिफ्यूज़ल्स होते हैं तो सौ के सौ केसेस नहीं आ पाते हैं, तो एक सौ बीस से एक सौ चालीस कर दिया है सभी जगह। पोर्टल पे जैसे ही क्रिएट हो जाएंगे वो वैसे ही एस एम एस जाएगा सबको।
बहरहाल देखा जाए तो फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगाने के लिए तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। आगामी दिनों में फ्रंटलाइन वर्कर्स को टीका लगना शुरू हो जाएगा। एमपी न्यूज़ के लिए इंदौर से धर्मेंद्र यादव की रिपोर्ट।